नमस्कार, आप देख रहे हैं Musarrat Times Live. एक नजर इस विशेष रिपोर्ट पर।
दिल्ली के विजय पार्क इलाके में भरभरा कर गिरा चार मंजिला मकान, पुलिस और दमकल की टीम मौके पर पहुंची, कोई हताहत नहीं।
विजय पार्क इलाके में चार मंजिला मकान भरभरा कर गिरा है। जानकारी के मुताबिक यह करीब 20 वर्ष पुराना मकान था। मकान आज दोपहर अचानक झुक गया था, जिसके चलते वक्त रहते मकान खाली कर दिया था। इसके बाद करीब तीन बजे मकान गिर गया। इससे आसपास के मकानों में भी क्षति आई है। किसी भी तरह का जान का नुकसान नहीं हुआ है। इस हादसे के बाद दिल्ली पुलिस, दमकल और निगम की टीमें मौके पर पहुंची। बता दें कि यह 18 गज का एल साइड का मकान था। मकान गिरने से बीएसईएस के बिजली के तार टूट गए हैं। साथ ही हादसे के बाद सारा मलबा गली में गिर गया है, जिससे इलाके के लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। बताया जा रहा है कि यह ग्राउंड फ्लोर सहित चार मंजिला इमारत थी। समय रहते इस बिल्डिंग में रहने वाले लोगों को बाहर कर दिया गया था। इतना ही नहीं, बिल्डिंग काफी पुरानी भी बताई जा रही है। इससे कुछ दिन पहले दिल्ली देहात के नजफगढ़ इलाके में एक तीन मंजिला इमारत का ऊपरी हिस्सा भरभरा कर नीचे गिर गया था। घटना के बाद पूरे इलाके में अफरातफरी मच गई थी। फायर ब्रिगेड और दिल्ली पुलिस के साथ साथ और भी एजेंसियों की टीम पहुंची।